आप सब लोग आई होप आप सब ठीक होंगे आज जो रेसिपी में आपके साथ शेयर कह रही हूँ वह बहुत ही सिंपल ईजी और डिलिशियस ही रेसिपी है और सबकी फेवरिक होती है यह सब्सक्राइब की सब्सक्राइब और मैं बना रही हूं शेल जम और पालत अगर आप अब प्यास हों तो आप एक ही डाली होगा बहुत ज़्यादा डालने से इसका टेस्ट मीठाएगा तो हमने इनको तब तक इसमें मूहना है फ्राइब करना है जब तक इसमें गॉल्डन कलर नहीं आता तो बहुत स्यादा डाग भी कलर नहीं देंगगा बिल्कुल राइड फ्रेश को तो जैसे ही हलका से गोल्डन सा कलर आएगा तो इसमें बाकी चीज़न एड करेंगे यह प्यास जो है वो थोड़े से ब्राउन हो चुके है जिस्टा नहीं देंगे इसको मिलादे रहेंगे ताकि उक्वली ब्राउन हो यह साइडों से तो इसके बाद में डालें बाद चाहें तो चॉब करके बीडाल सकते हैं तो उसके बाद हम इसके अदर डाल देंगे हरी मिच्चे हरी मिच्चे में इसमें तक्रीबंच पांच अदर डाली है इसमें जाब करें तो अपेस्ट यूस करते हैं तो अगरा की मिच्चे बहुत जब जाना बाद देंगे तो तो पानी का चिंटा लगा देंगे ताकि मसाला नीचे नहीं लगे उसके बारिसमें डाली हो में अध्रक में जूलेन करके डाला है इसे बहुत जबदस सा टेस्ट आएगा सब्दियो में वैसे भी द्रक जो है वह बहुत ही मारे लिए बेनिफिशल होता है तो आप जूरू इसको यूस किया करें तकरिबन एक इंच का टुकड़ा था आद रख का छोटे वाला तो वह तो के बन वंडेल स्पून ही मनता हो म जयाइज करें छूरू हमारे मिर्चे में दाली है इससे जाद आप नहएड करेंगे नवक मिर्च्श आप में मरजी के मताबिक हम ज्यादा कर सकते हैं अगर अगर आप ज्यादा का थे ऐ हुआ हुआ हूँ अ ज्यादा भी पाव्डर कि दूह एभी हुआँ डाला है बस इस अच्छा सा मसाला रेडी हो चुका है बहुत अच्छा सा इसमें कलर आ चुका है तो इसके अंदर डाल देंगे अपनी सब्जी जो के एक किलो है शल्जम इसको मैं चोटे टुकड़ों में काटा है क्यूंके अगर आप इसको बड़े पीसे करेंगे तो इसमें पानी रहेगा तो यह चोटे-चोटे टुकड़े कर आप करके डाले हैं तो यह एक तो जल्दी गल जाएगा और दूसरा इसकी जो लुक है वह बहुत अच्छी आएगी जल्जम डालने के साथ ही मैं इसमें पालक एट कर दूँगी और पालक जो है तकरिबां दो कब बनती है यह जो एक होती है उसका भी तकरिबन क्यों था हिस्ता थी बहुत ज्यादा नहीं थी तो यह हमने डाल देनी है पालक इसके अंदर इसको मिक्स कर देंगे अच्छी तरीके से पालक भी अपना पानी छोड़ेगी जो शेल्जम है उनमें से भी पानी रिलीज होगा तो आपने इस बात क ख्यार रखना है कि इसमें बहुत ज़्यदा एक्सट्रा पानी हमने नहीं डालना और सब्दी में थोड़ा सबानी था जो पालक ने तो यह थोड़ा सब थोड़ा सब्कानी आरहा रहा है और जैसे जैसे नीचे नजर आ रहा है, जैसे जैसे हम इसको हिलाएंगे, कि ये पानी साथ साथ छोड़ती जाएगी, सब्जी, लेकिन इसके अंदर हम डालेंगे, हाफ कप मैंने डाल दी है पानी का, क्योंकि हमने इसको कवर करना है, और इसको गलाना है अच्छी तरीके से, क्योंकि अगर हम इसको पानी डालेंगे, तुझे शल्जम है, अपालक तो गल जाएगी, लेकिन शल्जम नहीं गलेंगे, तो हमने इसलिए इसको मिक्स कर देना है, हार ओपर ढखकर नगा देंगे, डखकंड में तकर दस मिन बाद कोला था, तो आप देख सकते हैं, अपाल बहुत अच्छे तरीके से, और अगर आप इसको चंक में रखना चाहते हैं, पीसी आपको अच्छे लगते हैं, तो आप ऐसी भी बना सकते हैं, तो अल्रेडी मेरे चैनल पे शल्जम गोस्ट की रेसिपी है, शल्जम और पालक की रेसिपी भी है, उसका थोड़ा सा डिफर मुझे दो में याद दुकिक, आख मिलें इंचरा नेक्स वीडियो में, तिल नें टेक जे गुद्बाई, रहाफेज